तो फोन होना
हेलो स्टूडेंट, मैं रमाकांत स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में, जिसमें हम उड़ान बैच के अंतर्गत क्लास नाइन्थ का साइंस चैप्टर नंबर कार्बन, इसके बारे में जितने भी महत्वपूर्ण mcq हैं उसको मैंने इस वीडियो में ले लिया है। इसके अलावा जहां पर इनके फैक्ट हैं उनको भी डिस्कस करेंगे, याद करने की जहां ट्रिक की आवश्यकता होगी ट्रिक को भी बताऊंगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से देखना स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, जिन विद्यार्थियों को आएगा वो कमेंट करके बताएंगे, जिनको नहीं आएगा ध्यान से समझेंगे। कह रहा खाने वाले सोडा का रासायनिक रूप है क्या है, मतलब खाने वाला जो सोडा होता है उसका रासायनिक सूत्र या रासायनिक रूप क्या है, यही पूछा जा रहा है। N A two C O three, N A S C O three, two N A O H, C A C O three. तो यहाँ पर सही हो जाएगा बी वाला option, N A S C O three. खाने वाले सोडा का रासायनिक सूत्र या रासायनिक रूप क्या है, N A S C O three. इसको और क्या बोलते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं। ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, इसको याद कैसे करेंगे, अगर जो आप लोग भूल जा रहे हैं कि सोडियम बाइकार्बोनेट है कैसे याद करें, तो क्या होगा, याद करने का मैं ट्रिक भी बताऊंगा। ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए जब आप लोग किसी के घर पे खाना वाना खाने जाते हैं तो खाने खाते हैं, उसके बाद में क्या करते हैं, बाय बाय करते हैं, तो यहाँ से याद कर सकते हैं बाइकार्बोनेट। ठीक है, ये इसका फार्मूला हो जाएगा। अब देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। ये देखिए पूछा जा रहा है इसमें ग्रेफाइट का वह कौन सा गुण है जिसके कारण इसे इलेक्ट्रोड की तरह प्रयोग किया जाता है। मतलब इलेक्ट्रोड के बारे में आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं? अगर जो नहीं जानते हैं तो समझ लीजिए इलेक्ट्रोड क्या होता है। इसमें जो होते हैं इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण हो किया जा सकता है। ठीक है, तो कह रहा है ग्रेफाइट का ऐसा कौन सा गुण है जिसके कारण ये इलेक्ट्रोड की तरह प्रयोग में किया जाता है। पहला ऑप्शन दिया गया है कोमल व चिकना, अपारदर्शक, उसके बाद में विद्युत का अच्छा सुचालक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ये विद्युत का सुचालक होता है इसलिए इलेक्ट्रोड की तरह इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। देखिए कह रहा है इसमें से निम्न में से कौन सा कार्बन का अपर रूप नहीं है। अगर जो आप लोग क्वेश्चन समझ पा रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए। निम्न में से कौन सा कार्बन का अपर रूप नहीं है? ग्रेफाइट, कोयला, डायमंड, उसके बाद में कार्बोरंडम। तो कौन सा सही हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा कार्बोरंडम। ठीक है, ग्रेफाइट भी कार्बन का रूप है, कोयला भी है, उसके बाद में डायमंड भी है। डी वाला ऑप्शन आपका सही है, ये अपर रूप नहीं है कार्बन का। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं अब। देखिए इसमें क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा को, कोयले के किस रूप में कार्बन की प्रतिशतता सबसे कम होती है। देखिए कोयला के कितने प्रकार होते हैं, ये चारों प्रकार हैं। ठीक है, अब इनमें से पूछ रहा सबसे कम किसमें, जो कार्बन की प्रतिशतता होती है सब में सबसे कम किसमें पाई जाती है। क्या दिया गया है, पिट दिया गया है, लिग्नाइट दिया गया है, बिटुमिनस दिया गया है, एंथ्रेसाइट दिया गया है। तो इसमें सबसे कम किसका पाया जाता है, बिट का पाया जाता है। ठीक है, पिट का पाया जाता है। देखिए और सब इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे ज़्यादा कार्बन का प्रतिशत इसमें पाया जाता है, उसके बाद में दूसरे नंबर पे ये है, और तीसरे नंबर पे है लिग्नाइट, और पहले नंबर पे है पिट। ठीक है, अगर जो ज्वलन शक्ति की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा ज्वलन शक्ति इसमें होती है, उसके बाद में इसमें, उसके बाद में इसमें और इसके बाद में इसमें, ठीक है। और सबसे ज़्यादा उपयोग किसका किया जाता है अपने देश की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है ये बिटुमिनस का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। देखिए कह रहा है कार्बन का सबसे कठोर रूप है, जो कार्बन है इसमें सबसे कठोर रूप कौन सा है इसका? पहला ऑप्शन दिया ग्रेफाइट, काजल, डायमंड, चारकोल। तो ग्रेफाइट कठोर होता है या काजल कठोर होता है या चारकोल? तो वैसे आप लोग गलत कर सकते हैं, काजल कठोर तो होता नहीं है, उसके बाद में चारकोल भी कठोर नहीं होता। यहाँ पर दो ऑप्शनों में आप फिफ्टी फिफ्टी का चांस करके बता सकते हैं। इसके बाद में अगर जो दोनों का तुलना किया जाए तो यहाँ पर बता सकते हैं क्या डायमंड सबसे ज़्यादा कठोर होता है। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही है। आप लोग एक बात ये भी सुने होंगे कि डायमंड जो होता है इसका प्रयोग क्या किया जाता है, अगर जो पहाड़ वहाड़ काटे जाते हैं तो वहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगर जो हीरा उरा काटना हो तब भी इसी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। हीरे से मतलब हीरा काटा जाता है या फिर और कुछ काटना हो तो पहाड़ वहाड़ में भी इसी का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। देखिए यहाँ दिया गया है हीरा यानी कि जिसे बोलते हैं डायमंड में उपयुक्त रासायनिक बंध होता है, इनमें से कौन सा रासायनिक बंध होता है? जो हीरा होता है इसमें कौन सा बंध बनता है? आयनिक बनता है, उप संयोजी बनता है, उसके बाद में सहसंयोजी बनता है या धात्विक बनता है। तो क्या कौन सा बनता है? सहसंयोजी वाला बनता है, ठीक है। बी वाला ऑप्शन सही है इसका। अब इसके बाद में देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए ये कह रहा है किसी तत्व के एक से अधिक रूपों में पाए जाने वाले गुण को क्या, क्या कहते हैं? जैसे कोई तत्व है उसके अलग अलग रूप पाए जाएंगे तो उसको क्या कहेंगे हम? समरूपता कहेंगे, अनुरूपता कहेंगे, अपररूपता कहेंगे, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा सही हो जाएगा? इसे बोलेंगे अपररूपता, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वाला सही हो जाएगा आपका। अब देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कार्बन में घुलनशील है। कार्बन में इनमें से जो दिए गए हैं चार ऑप्शन, इनमें से कौन सा घुलनशील है? पहला दिया गया है सांद्र H two S O four, उसके बाद में सांद्र दिया गया है एच सी एल, सांद्र एच एन ओ थ्री, उसके बाद में सांद्र एच सी एल। तो कौन सा सही हो जाएगा? ये दिया गया तनु एच सी एल है लास्ट वाला ऑप्शन, तो इसमें सही सही हो जाएगा सी वाला ऑप्शन, ठीक है। एच एन ओ थ्री में जो है कार्बन घुलनशील होता है। इसका अगर जो नाम की बात किया जाए तो यह है सल्फ्यूरिक अम्ल है, यह है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यहाँ सांद्र दिया गया तो सांद्र कर देंगे, यहाँ तनु दिया गया तनु हो जाएगा, और यह है नाइट्रिक अम्ल, ठीक है। तो नाइट्रिक अम्ल में क्या होता है? कार्बन घुलनशील होता है। अब इसके बाद में देखते हैं अगला क्वेश्चन। शुष्क बर्फ का सूत्र क्या है? यहाँ पर पूछा जा रहा है शुष्क बर्फ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहते हैं। तो शुष्क बर्फ का सूत्र क्या हो जाएगा? सी ओ टू, ठीक है, बी वाला ऑप्शन सही है। ठोस जो होता है सी ओ टू, इसको हम क्या कहते हैं? शुष्क बर्फ बोलते हैं। तो आज के वीडियो में जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे इनको मैंने सॉल्व करा दिया है, आप लोग अच्छे से समझ भी गए होंगे।